Hello friends, welcome to my YouTube channel exam study zone. आज इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कि network और internet में क्या डिफरेंस होता है, क्या ये दोनों एक जैसे होते हैं, और अगर एक जैसे नहीं होते हैं तो ये अगर डिफरेंट हो तो क्यों डिफरेंट है। तो बेसिकली हम network और internet के बारे में जब भी बात करते हैं तो हमें मोस्ट ऑफ the time लगता है कि अरे ये तो दोनों एक ही हैं, बट ये एक नहीं होते हैं। अगर ये एक नहीं है तो क्यों डिफरेंट है ये भी हमें पता होना चाहिए। तो इसी के बारे में मैं अपने इस वीडियो में बात करने वाली हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। network और internet दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। सबसे पहले हम network के बारे में बात कर लेते हैं। network एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें कई कंप्यूटर्स, डिवाइसेस, सर्वर्स या अन्य सामान एक दूसरे से जुड़ते हैं, कनेक्ट होते हैं, ताकि वे कम्युनिकेशन, डेटा शेयरिंग और रिसोर्स शेयरिंग कर सकें। network के माध्यम से डिवाइसेस एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, जैसे कि local area network LAN, wide area network WAN या वायरलेस network. तो ये सब क्या है, लैन, वैन, ये सब नेटवर्क्स हैं, ठीक है। जब मैं इसके बारे में बात करूंगी तो डिटेल में बात करूंगी वहाँ पे। तो ये होता है network. अब बात कर लेते हैं internet. तो internet क्या होता है ये डिटेल में मैंने बात की है। अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहां से जाके ज़रूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं बता देती हूँ डिफरेंस के तौर पे कि internet क्या है। internet एक विशेष प्रकार का ग्लोबल network है जो दुनिया भर में अलग-अलग नेटवर्क्स को एक साथ जोड़ता है। ये पब्लिक network है जो दुनिया भर में लाखों कंप्यूटर्स और डिवाइसेस को कनेक्ट करता है। internet का उपयोग कई प्रकार के सर्विसेज जैसे कि वेबसाइट्स, ईमेल, फाइल शेयरिंग और कम्युनिकेशन के लिए होता है। इसके बहुत सारे यूजेस हैं। internet के बारे में बात करूं तो आपको भी पता ही होगा, और मैंने अपनी वीडियो में जो इससे पहले मैंने अपलोड किया internet क्या होता है, इसमें मैंने डिस्कस किया है, तो ज़रूर देख लीजिएगा वो वीडियो। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि network एक व्यवस्था है जिसमें डिवाइसेस कनेक्ट होते हैं, जबकि internet एक बड़ा ग्लोबल network है जिसमें अलग-अलग नेटवर्क्स जुड़ते हैं। internet एक प्रकार का network है। सो network के अंतर्गत डिवाइसेस सिर्फ एक लोकल या प्राइवेट network में जुड़ते हैं और सिर्फ उस network के डिवाइसेस के साथ कम्युनिकेशन कर सकते हैं। internet के अंतर्गत डिवाइसेस दुनिया भर के अन्य network से जुड़कर कम्युनिकेशन कर सकते हैं और वेरियस ऑनलाइन सर्विसेज और रिसोर्सेज तक पहुंच सकते हैं। इन दोनों में डिफरेंस है, लेकिन internet एक प्रकार का बड़ा और ग्लोबल network है जो अलग-अलग नेटवर्क्स को एक साथ जोड़ता है, जबकि network एक छोटा या बड़ा व्यवस्था होता है जिसमें डिवाइसेस एक दूसरे से जुड़ते हैं। चलिए अब एक एग्जाम्पल के तौर पे समझ लेते हैं जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। सोचिए आपके घर में एक लोकल एरिया network यानी कि लैन सेटअप है। इस लैन में आपके कंप्यूटर, लैपटॉप और प्रिंटर कनेक्टेड हैं। ये लैन आपके घर के डिवाइसेस के बीच में कम्युनिकेशन और रिसोर्स शेयरिंग को पॉसिबल बनाता है, जैसे कि फाइल शेयरिंग या प्रिंटर का आप यूज़ करना, ये सारी चीज़ें हो गई। वही अगर हम अब internet के बारे में बात करें तो internet एक प्रकार का बड़ा ग्लोबल network है। जब आप अपने कंप्यूटर को internet से कनेक्ट करते हैं, आपकी डिवाइस internet के साथ जुड़ जाती है और आप दुनिया भर के अन्य डिवाइसेस, सर्वर्स और सर्विसेज तक पहुँच सकते हैं। जैसे कि आप internet का यूज़ करके वेबसाइट्स एक्सेस कर सकते हैं, ईमेल्स भेज सकते हैं और ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। इस तरह लैन आपके घर के डिवाइसेस के बीच में लोकल कम्युनिकेशन को फैसिलिटेट करता है, जबकि internet आपको दुनिया भर के डिवाइसेस, सर्विसेज और रिसोर्सेज तक पहुंचाता है। आई होप सो कि आपको समझ में आ गया होगा कि network और internet में क्या डिफरेंस है। सो फ्रेंड्स, ये होता है डिफरेंस network और internet में। तो वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching friends and have a good day.